खबर भोपाल से है, जहां आर्थिक अपराध प्रकोष्ठ के छापे की कार्रवाई के दौरान जहर खाने वाला क्लर्क करोड़ों की संपत्ति का आसामी निकला। मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट में क्लर्क हीरो केसवानी के घर अब तक पचासी लाख कैश और 12 से ज़्यादा प्रॉपर्टी की जानकारी मिली है। इसकी कीमत 4 करोड़ से ज़्यादा बताई जा रही है। क्लर्क हीरो केसवानी के घर अभी भी EOW की कार्रवाई चल रही है, जिसमें तीन कार, एक स्कूटर, बैरागढ़ में डेढ़ करोड़ का मकान होने का पता चला है। सतपुड़ा भवन में छठवीं मंजिल पर इनका दफ्तर है। वर्तमान में ये आयुष्मान भारत योजना और स्वशासी संस्था सेक्शन का काम देख रहे थे। हीरो केसवानी ने चार हजार रुपये की शुरुआती सैलरी से शुरुआत की थी। सातवें वेतन के बाद सैलरी पचास हजार रुपये मिल रहे थे। इनकी अधिकांश प्रॉपर्टी पत्नी के नाम मिली। आपको बता दें कि बुधवार सुबह भोपाल के बैरागढ़ में EOW की कार्रवाई के दौरान क्लर्क हीरो केसवानी ने जहर पी लिया था, जिसके बाद उन्हें हमीदिया अस्पताल में भर्ती कराया गया है। फिलहाल उसकी हालत खतरे से बाहर बताई जा रही है। उसे घर ले जाया गया है। इधर EOW की कार्रवाई लगातार जारी है। आय से अधिक संपत्ति की शिकायत पर EOW ने कोर्ट से ऑर्डर लेने के बाद उसके घर छापा मारा है। भोपाल EOW ने सुबह सात बजे आय से अधिक संपत्ति मामले में मध्य प्रदेश चिकित्सा शिक्षा विभाग के क्लर्क के घर पर छापा मारा। कार्रवाई होते देख क्लर्क ने फिनाइल पी लिया। उसे फौरन EOW की टीम हमीदिया अस्पताल ले गई। इलाज के बाद डॉक्टरों ने बताया कि वह खतरे से बाहर है और ठीक है। इसके बाद EOW ने कार्रवाई जारी की। EOW भोपाल से मिली जानकारी के अनुसार बैरागढ़ में रहने वाले हीरो केसवानी चिकित्सा शिक्षा विभाग सतपुड़ा भवन में क्लर्क हैं। उनके खिलाफ आय से अधिक संपत्ति की शिकायत थी। कार्रवाई के लिए EOW ने कोर्ट में आवेदन लगाया था। Bureau report, Virat 24 news.